स्टूडेंट, एक बार फिर से आपका स्वागत है आपके यूट्यूब चैनल में। इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं दो जीनों की वंशागति का अध्ययन, या जिसे द्विसंकर संकरण प्रयोग भी अपन कहते हैं, Dihybrid जो cross होता है, या इसको हम दो लक्षणों की वंशागति भी कहते हैं। तो मेंडल ने मटर के जो सात लक्षण लिए थे, यदि हम एक लक्षण लेते हैं और उसकी वंशागति का अध्ययन करते हैं तो उसको एक लक, एक संकरण संकरण, और अगर हम दो लक्षण लेते हैं तो उस वंशागति के अध्ययन को हम दो जीनों की वंशागति का अध्ययन या द्विसंकर संकरण भी कहते हैं। तो मतलब ये कि यहाँ हम सातों में से दो लक्षण लेने वाले हैं और फिर उसका संकरण करवाने वाले हैं। तो देखिए, जब मेंडल ने मटर के पादप के दो लक्षणों को लेकर cross करवाया गया तो उसे द्विसंकर संकरण प्रयोग कहते हैं। अर्थात इसको हम ऐसे भी बोल सकते हैं कि दो लक्षण लेते हैं या दो जीनों को लेकर उनकी वंशागति का अध्ययन करते हैं, या द्वि, जिसको अपन द्विसंकर संकरण प्रयोग भी कहेंगे। जैसे इसका उदाहरण ले लेते हैं कि एक ऐसे प्रयोग में मेंडल ने गोल व पीले बीज वाले पादप ले लिए। तो एक तो लक्षण हो गया पहला गोल और दूसरा हो गया पीला, गोल बीज और पीले बीज, ये उन्होंने ले लिए, तो दो लक्षण ले लिए। तो इस पादप का संकरण, यानी एक ऐसा पादप ले लिया जो जिसके बीज गोल थे और पीले रंग के थे, और दूसरा पादप उन्होंने ले लिया जिसके बीज झुर्रीदार थे और हरे बीज थे। तो बिल्कुल ही विपर्यास से दो जोड़ी विपर्यासी लक्षण हो गए। ऐसे दो दो जोड़ी, मतलब दो जोड़ी अपने विपर्यासी लक्षण ले लिए हैं, दो लक्षण ले लिए हैं। तो उन लक्षणों को हमने इसमें जब cross करवाया तो इसमें हमको क्या प्राप्त होगा। तो जब इसका cross करवाया गया तो संकरण से जो एफ वन पीढ़ी प्राप्त हुई, उस एफ वन पीढ़ी में सभी पादप गोल व पीले बीज वाले प्राप्त हुए। ये एक महत्वपूर्ण बात थी। एफ वन पीढ़ी में वही गोल व पीले, अब यहाँ पर गोल व पीले क्यों प्राप्त हुए? क्योंकि गोल और पीला दोनों जो लक्षण हैं वो प्रभावी लक्षण हैं और इन्होंने अपना प्रभाव प्रकट किया है एफ वन पीढ़ी में। तो यहाँ से अपन एक नियम भी निकालेंगे आगे जाके, प्रभाविकता का नियम, कि जो ये कहता है कि प्रभावी लक्षण हर पीढ़ी में अपना लक्षण प्रकट करेगा। अब एफ वन पीढ़ी से हम, हम इसका स्वपरागण होने देते हैं, इससे नेक्स्ट पीढ़ी प्राप्त करते हैं। तो एफ वन पीढ़ी के पादपों में स्वपरागण से एफ टू पीढ़ी प्राप्त हुई। अब जब एफ टू पीढ़ी प्राप्त हो गई तो इस एफ टू पीढ़ी के अंदर चार विभिन्न प्रकार के पादप प्राप्त हुए, जिसमें एक तो था गोल और पीला, एक थे, एक स्पेशल अपन को लक्षण प्रकट हो गया गोल के साथ हरा, ये भी एक पौधा प्राप्त हुआ, गोल भी, गोल बीज थे और हरे रंग के थे। और एक स्पेशल लक्षण प्राप्त हुआ अपन को झुर्रीदार और पीला, झुर्रीदार था और वो पीला प्राप्त हुआ। और चौथा प्रकार का पादप हमें प्राप्त हुआ झुर्रीदार व हरे। जब इनका अपने लक्षण प्ररूप या फिनोटाइप लिया तो वो जो फिनोटाइप अनुपात आया वो नौ अनुपात तीन अनुपात तीन अनुपात एक हमें प्राप्त हुआ। मतलब इसी संकरण में सोलह स्पीसीज यानी सोलह पौधे प्राप्त हुए एफ टू पी डी में, जिसके अंदर नौ अनुपात तीन अनुपात तीन अनुपात एक के अंदर इसका हमें लक्षण प्ररूप प्राप्त हुआ। तो आगे देखेंगे अपन ये नौ अनुपात तीन अनुपात तीन अनुपात एक जो है ये कौन कौन से पौधों का अनुपात है। तो इसको अगर हम ज़्यादा समझें तो पुनेट वर्ग की सहायता से इसको अच्छी तरह से समझ सकते हैं। तो पुनेट वर्ग की सहायता से दो दिनों की वंशागति या द्विसंकरण का अपन अध्ययन करते हैं। तो पुनेट वर्ग में हम क्या करते हैं, सबसे पहले अपन शुद्ध किस्म यानी जनक पीढ़ी लेते हैं जो अपने लक्षण के लिए शुद्ध होती है। जैसे पहले ले लिया हमने गोल और पीले बीज, तो गोल को अपन दिखा देते हैं कैपिटल आर और कैपिटल आर से, और पीले को दिखा देते हैं कैपिटल वाई कैपिटल वाई से, क्योंकि ये शुद्ध किस्म है और ये बिल्कुल प्रभावी लक्षण है। दूसरा हमने ले लेते हैं इसके विपरीत विपर्यासी लक्षण झुर्रीदार और हरा बीज। झुर्रीदार को अपन स्मॉल आर स्मॉल आर से दिखा रहे हैं और हरे बीज को हम स्मॉल वाई स्मॉल वाई से दिखा रहे हैं, क्योंकि ये अप्रभावी कारक होते हैं, अप्रभावी लक्षण होता है। अब इन दोनों जो जनक ले लिए हमने, इनमें बनेंगे युग्मकों का निर्माण होगा। तो युग्मकों के निर्माण में क्या होता है, अर्धसूत्री विभाजन होता है। तो युग्मकों में ये जो जीन है ये वो आधे आधे हो जाते हैं। तो यहाँ पर कैपिटल आर कैपिटल आर में से एक आर आ गया और कैपिटल वाई में कैपिटल वाई में से एक वाई यहाँ पर आ गया, तो एक युग्मक तो ये बन गया। इस पौधे में युग्मक बन जाते हैं, एक तो स्मॉल आर और एक स्मॉल वाई वाला। तो हम क्या कर रहे हैं, विपुंसन करके हमने इसके परागकण को इस पर छिड़क दिया, क्रॉस करवा दिया हमने, ये क्रॉस करवा दिया। इसमें क्रॉस करवाने के बाद में हमें एफ वन पी डी प्राप्त होगी। एफ वन पी डी में देखिए ये पौधा प्राप्त हुआ हमें capital R small R capital Y और स्मॉल वाई, ये पौधा हमें प्राप्त हो गया। यानी एक तो कैपिटल, इन दोनों को जब क्रॉस करवाया तो capital R small R capital Y और स्मॉल वाई, ये पौधा हमें प्राप्त हो गया। अब चूँकि अगर जब तक कैपिटल लेटर उपस्थित है वो अपना प्रभाव दिखाएगा, तो यहाँ पर कैपिटल आर प्रेजेंट है, कैपिटल वाई प्रेजेंट है, इसका मतलब है कैपिटल आर उनके कारण ये बिल्कुल गोल प्राप्त होंगे, और कैपिटल वाई प्रेजेंट है इसका मतलब ये पीले रंग के भी बीज पर हमें प्राप्त होने वाले हैं। तो इस पीढ़ी में सभी पौधे गोल और पीले बीज वाले प्राप्त हुए।
जो कि प्रभावी लक्षण है। तो यहाँ से प्रभाविता का नियम भी आगे चलकर अपन पढ़ेंगे इससे नेक्स्ट वीडियो के अंदर। तो ये ध्यान रखिए कि एफ वन पीढ़ी में सारे जो पौधे हैं वो प्रभावी लक्षणों वाले प्रकट हुए। अब यहाँ पर हमें जो ये पौधा दिखेगा उसमें गोल और पीले बीज तो होंगे, लेकिन यहाँ पर अगर अपन जीन देख रहे हैं तो उस जीनों में अपन को दिखाई दे रहा है कि यहाँ पर जो अप्रभावी लक्षण वाले जीन हैं वो भी मौजूद हैं, लेकिन वो अपना लक्षण प्रकट नहीं कर पा रहे हैं, केवल इसके साथ साथ बने हुए हैं, मिक्स भी नहीं हो रहे हैं, केवल इसके साथ साथ बने हुए हैं। अब आगे चलकर जैसे एफ टू पीढ़ी प्राप्त होगी ये फिर से अलग अलग होकर अपना प्रभाव दिखा देंगे। तो एफ वन पीढ़ी से फिर हम इसका हमने स्वपरागण होने दिया। स्वपरागण का मतलब है इसमें जो ये गोल और पीले बीज प्राप्त हुए अपना एफ वन पीढ़ी में इसको उगाया, फिर इसमें पुष्प लगे और पुष्पों में स्वपरागण हुआ। तो हमें यहाँ पर चार तरह के युग्मक देखने को मिल जाते हैं। तो ऐसा पौधा है जिसमें चार तरह के युग्मक बन जाएंगे। तो हमने एक ये जो पुनेट वर्ग है ये बना लिए हैं, इसमें सोलह वर्ग हैं, या जिसको चेकर बोर्ड भी हम कहते हैं। इसको क्या बोल सकते हैं अपन, चेकर बोर्ड विधि भी बोलते हैं, चेकर बोर्ड विधि या चेकर बोर्ड मेथड भी इसको कहते हैं, या पुनेट वर्ग विधि भी कहते हैं। तो देखिए ये एफ वन पीढ़ी में जब युग्मक बनेंगे तो इसमें भी जीन या गुणसूत्र आधे आधे हो जाते हैं। तो यहाँ पर आधा आधा करेंगे तो कैपिटल आर एक कैपिटल वाई, फिर कैपिटल आर और एक स्मॉल वाई, फिर कैपिटल वाई सॉरी ये आपका स्मॉल are और कैपिटल वाई, फिर इस स्मॉल are और स्मॉल वाई। तो मतलब पहले आर लेना है फिर वाई करना है। तो इस तरह से आप ऐसे करोगे, पहले कैपिटल ले लो फिर स्मॉल लेटर। तो इस तरह से चार तरह के नरयुग्मक बन गए। ये तो बन गया नरयुग्मक और ये इधर बन गए मादा युग्मक। तो पुनेट वर्ग के सिस्टम के अनुसार हम एक तो ऊपर की तरफ युग्मक ले लेते हैं और एक बाईं साइड के अंदर हमें जो स्तंभ है ये इधर इस स्तंभ की तरफ एक इसके युग्मक ले लेते हैं। अब हमने इधर ऊपर चार ये जैसे इसको हम एक गोले में दिखा देते हैं तो आपको इस तरह से दिख पाएगा ये। जैसे चार हमने ये नर युग्मक ले लिए हैं और सेम चार ये मादा युग्मक हमने इधर ले लिए हैं, स्तंभ के खड़े स्तंभ के नज़दीक लिख लिए हैं इनको। अब हमें इनको क्रॉस करवा देना है। तो क्रॉस में क्या होगा, सबसे पहले एक युग्मक को नर युग्मक को एक मादा युग्मक से क्रॉस करवा देना है। तो जैसे इसका इसका क्रॉस करवाएंगे तो हमें प्राप्त होगा capital R capital R capital Y capital Y. दूसरे का अपन करवाएंगे तो capital R capital R capital Y small Y. तो अगर पहला देखते हैं तो देखिए इसके अंदर कैपिटल आर प्रेजेंट है कैपिटल वाई, इसका मतलब ये गोल और पीला होगा। दूसरा अपन देखते हैं तो कैपिटल आर और इसमें भी कैपिटल वाई है तो ये भी गोल और पीला होगा। मतलब जब तक कैपिटल उपस्थित है, कैपिटल लेटर यानी प्रभावी जीन उपस्थित है, प्रभावी कारक उपस्थित है, वो अपना प्रभाव दिखाएगा। तो चूँकि अपन मेंडल ने कारक शब्द का इस्तेमाल किया था तो यहाँ पर अपन बोलेंगे कि जब प्रभावी कारक उपस्थित है तो ये अपना प्रभाव दिखाएगा। इसी तरह से जैसे इसका इससे क्रॉस करवाएंगे तो कैपिटल आर Small R capital Y capital Y, तो यहाँ पर कैपिटल आर प्रेजेंट है, कैपिटल वाई प्रेजेंट है, तो ये भी गोल और पीला होने वाला है। लेकिन इसके देखो जीन जीन अलग है, जीनोटाइप अलग होगा, फिनोटाइप अलग हो जाएगा। इसी तरह से इस संतति का क्रॉस हम इससे करवाएंगे तो capital R small R capital Y small Y, तो ये भी देखिए गोल और पीले होने वाली है। अब दूसरा अपनी युग्मक ले लेते हैं, इसको दू, दूसरा युग्मक लेकर फिर से इनका ये अपन क्रॉस करवाते हैं, तो इसको लेकर फिर इन चारों से क्रॉस करवाएंगे तो हमें फिर से गोल पीला और गोल हरा, ये देखिए बहुत स्पेशल एक स्पीसीज प्राप्त हुई अपन को। जब कैपिटल आर स्मॉल वाई का कैपिटल आर स्मॉल वाई से अपन क्रॉस करवाते हैं तो capital R capital R small Y small Y, तो ये गोल तो गया क्योंकि कैपिटल आर है, लेकिन इसमें सभी स्मॉल वाई, इसका मतलब ये हरा होगा। तो एक स्पेशल लक्षण वाला है हमको पौधा प्राप्त हुआ है। तो इसी तरह से अपन इसके सबके एक एक को लेकर चारों से क्रॉस करवा लेंगे तो हमें सोलह पादप प्राप्त होंगे, यानी टोटल सोलह स्पीसीज प्राप्त होंगे, जिसके अंदर सोलह पुनेट वर्ग होंगे और उस प्रत्येक पुनेट वर्ग में एक पौधा रखा जाता है। तो ये सोलह अपन को पौधे प्राप्त हो गए। अब इनको हमने जैसे कि जहाँ पर कैपिटल है वहाँ पर हम प्रभावी लक्षण लिख देंगे। जहाँ स्मॉल, जैसे ये एक है small R small R capital Y capital Y, तो स्मॉल आर का मतलब झुर्रीदार हो गया और कैपिटल वाई का मतलब ये पीला हो गया। इसे लास्ट स्पीच देखें अपन तो ये स्मॉल आर स्मॉल आर है, ये स्मॉल वाई स्मॉल आई है, तो ये झुर्रीदार और हरा हमें प्राप्त हो गया। तो इस तरह से हमें सोलह पौधे प्राप्त होने वाले हैं। अब जब इनका फिनोटाइप और जीनोटाइप निकाला गया तो कुछ इस तरह से आया। देखिए यहाँ पर हम गोल और पीले देखें तो टोटल जैसे एक दो तीन चार पाँच, गोल और पीला छः, फिर सात, फिर आठ और ये गोल और पीला नौ, तो नौ गोल और पीले अपन को प्राप्त हो जाते हैं। इसी तरह से अपन गोल और हरे देखें तो गोल और हरे जैसे एक है, फिर दो है, फिर तीन है, तो गोल और हरे हमको तीन प्राप्त हो जाते हैं। फिर झुर्रीदार और पीला देखें तो झुर्रीदार पीला हमको एक दो और तीन प्राप्त होते हैं, और झुर्रीदार और हरा देखें तो ये लास्ट में एक प्राप्त होता है। तो इस तरह से ये नौ तो गोल पीले प्राप्त हुए, फिर नौ तीन अपन को गोल और हरे प्राप्त हुए, तीन हमें झुर्रीदार और पीले प्राप्त हुए, और एक झुर्रीदार और हरा प्राप्त हुआ। तो यहाँ पर लक्षण प्ररूप देखने पर अपन को ये पता चल जाएगा कि इसका जो लक्षण प्ररूप है वो क्या होने वाला है। देखिए इसका लक्षण प्ररूप कुछ इस तरह से होने वाला है। तो इस द्विसंकर संकरण प्रयोग का लक्षण प्ररूप हमें नौ नौ तो गोल और पीले प्राप्त होंगे, गोल और हरे प्राप्त होंगे अपन को तीन, झुर्रीदार और पीले प्राप्त होने वाले हैं तीन, और झुर्रीदार हरे प्राप्त होने वाले हैं हमको एक पौधा। और ये टोटल कितने पौधे हो गए, सोलह स्पीसीज। तो इसका लक्षण प्ररूप आता है द्विसंकरण का या दो जीनों की वंशागति का नौ अनुपात तीन अनुपात तीन अनुपात एक।
अब यहाँ पर कई सारे प्रश्न आते हैं, जैसे ये आपका अनुपात आ गया तो इसको आप ध्यान में रखिए। तो यहाँ पर ये आ सकता है कि नौ जो गोल और पीले प्राप्त हुए एफ टू पी डी में उसका कितना प्रतिशत है, तो टोटल सोलह है तो नौ बटे सोलह इंटू हंड्रेड करके हम इसको आंसर को निकाल सकते हैं। या टोटल इसको परसेंटेज में देखें तो इसको टोटल सौ मानकर भी हम इसको जो इसका परसेंटेज आएगा वो इसके अंतर्गत अपन दिखा सकते हैं। इसी तरह से अगर अपन जीन प्ररूप देखें तो टोटली अगर हम जो जीन हमने देखे थे capital R small Y capital small R capital Y small R के स्मॉल वाई, तो ये सारे जो जीन है ये अपन देखें उस पुनेट वर्ग में तो आपको स्पष्टली इस तरह से एक जीन प्ररूप प्राप्त होने वाला है द्विसंकरण प्रयोग का, जो होता है एक अनुपात दो अनुपात एक अनुपात दो अनुपात दो, फिर चार अनुपात एक अनुपात दो, फिर एक अनुपात दो अनुपात एक। तो इस तरह के आपको इतने सारे प्रकार के यानी तीन तीन छः तीन नौ प्रकार के जीन प्ररूप प्राप्त होंगे। टोटल नौ प्रकार के जीन प्ररूप, नौ प्रकार के जीन प्ररूप प्राप्त होने वाले हैं। ये भी एक प्रश्न आ सकता है। और इसको याद करने का तरीका आप इस तरह याद कर सकते हो कि जैसे अनुपात में 122, 412, 121, तो 122, 412, 121, इस तरह से ये जीन प्ररूप द्विसंकरण का हमें प्राप्त होता है। तो ये भी इम्पोर्टेंट बात है। तो यहाँ पर कई प्रकार के प्रश्न बन जाते हैं, जैसे कि द्विसंकरण के अंदर कितने युग्मक बने, तो चार युग्मक बनते हैं और चार युग्मक द्विसंकरण में, द्विसंकरण के अंदर चार युग्मक बने और इनसे हमें प्राप्त हुई सोलह species F two P D के अंदर। अब यदि हम तीन लक्षण ले लें, त्रिसंकरण ले लें तो उसका क्या होता है, तो त्रिसंकरण लेंगे तो त्रिसंकरण में होगा क्या कि उसमें आठ युग्मक बनेंगे और टोटल हमको चौंसठ स्पीसीज अपन को एफ टू पी डी में प्राप्त होने वाली है। तो इसका मतलब है जैसे जैसे हम लक्षण बढ़ाते जाएंगे फिर जटिलता आती जाएगी। जैसे चार लक्षण ले लेंगे तो सोलह युग्मक अपन को बनेंगे और सोलह मादा युग्मक बनेंगे, तो फिर अपन दो सौ वहाँ पर छप्पन अपन को स्पीसीज प्राप्त होने वाली है। तो कहने का मतलब है जैसे जैसे संकरण को बढ़ाएंगे तो जटिलता आती जाएगी। तो मेंडल का जो मुख्य प्रयोग थे वो एक लक्षण वाला और द्वि लक्षण वाले, दो दो लक्षण लेकर प्रयोग उन्होंने किया था। तो एक लक्षण की वंशागति का अध्ययन हमने समझा था कि लंबाई ली, जब पौधे की लंबाई ले ली, वो लंबाई में ले लिया हमने, एक तो शुद्ध लंबा ले लिया था और एक शुद्ध बौना ले लिया था। तो जो शुद्ध लंबे को तो हमने कैपिटल टी से प्रेजेंट किया था और शुद्ध बौने को हमने स्मॉल टी स्मॉल टी से प्रेजेंट किया था। तो इसके युग्मक इस कैपिटल टी स्मॉल टी बना था और एफ वन पी डी में हमने बना ली कैपिटल टी स्मॉल टी, यानी ये एक लंबा पौधा हमें प्राप्त हुआ। ये भी ध्यान रखना है एफ वन पीढ़ी में, एफ वन पीढ़ी में सभी पौधे प्रभावी लक्षण वाले उत्पन्न होने वाले हैं। तो फिर हमने इसका जब एफ टू पीढ़ी प्राप्त की थी तो एफ टू पीढ़ी में हमने ये देखा था कि हमें चार पौधे प्राप्त हुए थे और उनका जब हमने जीन प्ररूप निकाला था और लक्षण प्ररूप निकाला था तो लक्षण प्ररूप में प्राप्त हुआ था तीन अनुपात एक और जीन प्ररूप में प्राप्त हुआ था एक अनुपात दो अनुपात एक। तो ये भी आपको ध्यान रखना है कि जीन प्ररूप एक अनुपात दो अनुपात एक और लक्षण प्ररूप तीन अनुपात एक। यहाँ पर अगर अपन दो दो लक्षण लेते हैं, यानी दो दो लक्षण लेते हैं, जैसे हमने अभी ले लिया, एक तो गोल ले लिया और एक पीला बीज ले लिया था, और इसी इसका एक विपर्यासी रूप ले लिया हमने झुर्रीदार और हरा, झुर्रीदार और हरा। तो ये दो दो लक्षण ले लिए, तब इनका हमारे पास जीन प्ररूप, जीन प्ररूप और लक्षण प्ररूप जो आया, इस लक्षण प्ररूप तो आया हमारे पास नौ अनुपात तीन अनुपात तीन अनुपात एक, और यहाँ पर आता है एक सौ बाईस, चार सौ बारह और एक सौ इक्कीस। ये हमें जीन प्ररूप यहाँ से प्राप्त होता है। तो ये दो जो प्रयोग थे, एक संकरण संकरण और द्विसंकरण, इसके आधार पर मेंडल ने अपने सारे डाटाज इकट्ठे कर लिए थे और फिर यहीं से उन्होंने अपने वंशागति के नियम, वंशागति के नियम निकाले थे। तो हम उन तीन इनके जो थ्री लॉज है, थ्री लॉज पढ़ेंगे अपन, यानी इनके जो तीन नियम है वो पढ़ेंगे। जैसे लॉ ऑफ डोमिनेंस, जिसको अपन प्रभाविकता, प्रभाविकता का नियम बोलेंगे। फिर दूसरा अपन पढ़ने वाले हैं पृथक्करण का नियम, पृथक्करण का नियम जिसको युग्मकों की शुद्धता का नियम भी कहेंगे। और फिर एक पढ़ेंगे अपन स्वतंत्र अपव्यूहन का नियम, स्वतंत्र अपव्यूहन का नियम। तो ये जैसे ये फर्स्ट लॉ है, ये आपका सेकंड है, और प्रभाविकता का नियम को अपन थर्ड लॉ कहेंगे। इसको डिटेल्स पढ़ने वाले हैं। अब इसमें जो दो नियम है, प्रभाविकता का नियम और पृथक्करण का नियम, ये तो एक जब उन्होंने एक संकरण प्रयोग किया था तो उससे ही उन्होंने निकाल लिया था कि ये इस तरह से होता है। और जो तीसरा नियम था, हालांकि ये द्विसंकरण में भी प्रदर्शित होते हैं, लेकिन जो तीसरा सेकंड नियम था स्वतंत्र अपव्यूहन का नियम, वो उन्होंने जो द्विसंकरण प्रयोग किया था दो जीनों वाला, उसमें उन्होंने जाके उसको स्पेशल जो हमने अभी पढ़ा है उसमें जाके देखा था कि कुछ स्पेशल स्पीसीज प्राप्त हुई और वो जीनों के स्वतंत्र अपव्यूहन के कारण प्राप्त हुई। तो नेक्स्ट वीडियो में हम इन सभी नियमों को पढ़ने वाले हैं, तो बहुत अच्छी तरह से आपको समझ में आएंगे ये नियम। तो अपन नेक्स्ट वीडियो को देखेंगे। Thank you.